हेलो दोस्तों, स्वागत है एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में। मेरे पास है Realme 12 Pro और आज के समय में इसका otg test करेंगे और देखेंगे ये डिवाइस जो है OTG के जरिए Pendrive को, हार्ड ड्राइव को, कीबोर्ड और माउस को कनेक्ट करता है कि नहीं। साथ साथ at the end USB hub के जरिए देखेंगे इन सबको एक साथ ये सपोर्ट करता है कि नहीं। तो वीडियो के एंड तक जरूर देखिएगा। तो फटाफट से इस वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं without wasting time. So let's go. So guys, सबसे पहले यहाँ पर जो ये सिक्सटी फोर जी वाला Pendrive कनेक्ट करते हैं जो कि यूएसबी 3.0 वाला है। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और ये सी टाइप पोर्ट और ए टाइप पोर्ट दोनों के साथ होता है। तो यहाँ पर डायरेक्टली सी टाइप पोर्ट के साथ ही कनेक्ट करते हैं जिससे स्पीड अच्छा मिले। ये मैंने जो है इसके साथ कनेक्ट कर दिया है। अब देखते हैं यहाँ पर जो है नोशन आता है कि नहीं। तो ये देख पाएंगे डायरेक्टली ये फाइल मैनेजर पे लेके चलाता है और यहाँ पर देख पाएंगे सिक्सटी फोर जी वाला Pendrive इसने सपोर्ट कर लिया, otg देख पा रहे होंगे। यहाँ पर सारे कॉन्टेंट आ चुके हैं। अब यहाँ पर जो है वीडियो प्ले करते हैं और देखते हैं यहाँ पर वीडियो प्ले होता है कि नहीं। तो मैं यहाँ पर जो है एक वीडियो फटाफट से प्ले कर देता हूँ। तो ये मैंने प्ले कर दिया और ये देख पाएंगे यहाँ पर जो है वीडियो प्ले हो गया है, देख पाएंगे। और कहीं पर भी कट कर रहा हूँ, कोई यहाँ पर इशू नहीं हो रहा है, बड़े आराम से कट हो रहा है, कोई मुझे जो है दिक्कत नहीं हो रहा है। नेक्स्ट यहाँ पर जो है वीडियो प्ले करते हैं और देखते हैं ये प्ले होता है कि नहीं। तो जी हाँ, यहाँ पर जो ये भी प्ले हो रहा है, देख पा रहे हैं। कहीं पर भी कट कर रहा हूँ, कोई इशू नहीं हो रहा है, बड़े आराम से प्ले हो रहा है। तो ये जो है सिक्सटी फोर जी बी का Pendrive बड़े आराम से सपोर्ट कर रहा है, उसमें कोई भी इश्यू नहीं हो रहा है। तो इसको निकालते हैं बाहर। अब यहाँ पर मेरे पास जो है यूएसबी 2.0 वाला Pendrive है सोनी का और साथ साथ यहाँ पर जो है otg, तो इसके साथ कनेक्ट करते हैं और देखते हैं क्या यहाँ पर जो है यूएसबी 2.0 वाला otg के जरिए सपोर्ट करता है कि नहीं। तो ये मैंने कनेक्ट कर दिया है और ये भी इसने सपोर्ट कर लिया है। देख पाएंगे लाइट ब्लिंक हो रहा है और यहाँ पर देखिए ये थोड़ा लेट शो कर रहा है। अगर मैं दिखाऊं तो थोड़ा लेट यहाँ पर देखिए शो किया, बट शो कर दिया यहाँ पर। अब अंदर चलते हैं और देखते हैं यहाँ पर वीडियोस वगैरह प्ले होता है कि नहीं। तो वीडियो प्ले करते हैं और देखते हैं यहाँ पर जो है कैसा परफॉर्मेंस रहता है। तो देख पाएंगे वीडियो का परफॉर्मेंस काफी बढ़िया है। वीडियो जो है एक बार कनेक्ट होने के बाद कोई भी इशू नहीं हो रहा है, कहीं पर भी कट कर रहे हैं। तो इसने ये सिक्सटीन जी वाला Pendrive भी सपोर्ट कर लिया यूएसबी 2.0 वाला। अब मेरे पास ये हार्ड ड्राइव है वन टीबी वाला Lenovo का और देखते हैं ये सपोर्ट करता है कि नहीं। और एक चीज मैं बता दूं, एसएसडी आप इसमें कनेक्ट कर सकते हैं, वन टीबी तक के एसएसडी को ये सपोर्ट करता है। मेरा फ्रेंड का एसएसडी मैंने कनेक्ट करके देखा था, बट अनफॉर्चुनेटली उसने देने से मना कर दिया क्योंकि उसके जो एसएसडी में काफी सारे जो है उसके पर्सनल जो है डेटा वगैरह थे, इस वजह से उसने नहीं दिया। बाकी मैंने कनेक्ट करके देख लिया था और यहाँ पर मैंने जो है इसको कनेक्ट कर दिया है और यहाँ पर जो है देख पाएंगे लाइट तो ब्लिंक हो रहा है। और जी हाँ, यहाँ पर आप जो है क्लियर देख पाएंगे वन टीबी का हार्ड ड्राइव इसने otg के जरिए कनेक्ट कर लिया है और ये सारे कंटेंट जो है आ चुके हैं। हार्ड ड्राइव फाइल में जाते हैं और यहाँ पर बेस्ट मूवीज तो देख पाएंगे यहाँ पर जितने भी मैंने मूवीज वगैरह डाउनलोड करके रखा है वो सब कुछ यहाँ पर है और सारे मूवीज यहाँ पर जो है बड़े आराम से प्ले हो जा रहे हैं। ये देखिए यहाँ पर प्ले हो जा रहे हैं, बस थोड़ा सा टाइम लग रहा है। ये देखिए बाकी प्ले होने के बाद यहाँ पर जो है कोई इशू नहीं हो रहा है, बड़े आराम से यहाँ पर आप जो है हार्ड ड्राइव को कनेक्ट करके मूवी को प्ले कर सकते हैं। यही नहीं, यहाँ पर आप चाहे तो इसको कॉपी करके अपने जो है इंटरनल मेमोरी में भी रख सकते हैं। तो हार्ड ड्राइव भी ये डायरेक्टली कनेक्ट हो जा रहा है और डायरेक्टली यहाँ पर जो आप हार्ड ड्राइव को कनेक्ट करके रख सकते हैं। अब यहाँ पर जो है कीबोर्ड माउस को कनेक्ट करते हैं और देखते हैं ये कीबोर्ड माउस को कनेक्ट करता है कि नहीं। मेरे पास wireless keyboard mouse कॉम्बिनेशन है और wireless keyboard माउस के कॉम्बिनेशन में इस तरीके का रिसीवर आता है, तो ये काफी अच्छा होता है। आप wireless keyboard माउस का कॉम्बिनेशन बाय कीजिए, क्योंकि वायर वाले कभी कभार जो है सपोर्ट करते हैं, नहीं करते हैं। Wireless keyboard mouse hundred percent support करते हैं, इस तरह के रिसीवर के साथ आते हैं और दोनों एक साथ यहाँ पर आप वर्क में ले सकते हैं। कनेक्ट कर दिया है। अब यहाँ पर माउस को चेक करते हैं तो जी हाँ, यहाँ पर माउस आ रहा है। आप देखिए ये सर्कल ही माउस है। देखिए यहाँ पर मैं जो है घुमा रहा हूँ, ये देख पा रहे होंगे मैं माउस को उठा दिया हूँ बट कुछ नहीं हो रहा है। जैसे ही मैं माउस को नीचे रखता हूँ, ये देखिए यहाँ पर सर्कल करता हूँ तो आ गया। यहाँ पर क्लिक करते हैं तो देखिए क्लिक भी हो गया। अब यहाँ पर जो है टाइप करते हैं कीबोर्ड के जरिए एम, तो एम टाइप हो रहा है, एन टाइप हो रहा है। मैं आपको क्लियर दिखा देता हूँ। ये देखिए, देखिए यहाँ पर मैं जो भी टाइप कर रहा हूँ, एच टाइप करता हूँ तो यहाँ पर देखिए एच भी टाइप हो रहा है और एकदम क्लियर करता हूँ यहाँ पर देखिए, ये देखिए क्लियर भी हो जा रहा है। तो डेफिनेटली ये जो है कीबोर्ड माउस को कनेक्ट करता है। अब यहाँ पर जो है फाइनल टेस्टिंग, यहाँ पर USB Hub के जरिए ये सब एक साथ सपोर्ट करता है कि नहीं। तो ये मेरे पास जो है यूएसबी 3.0 वाला USB Hub है, हाई स्पीड वाला, तो इसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसके साथ पहले हम कनेक्ट करेंगे Pendrive को। ये मेरे पास जो है सिक्सटी फोर जी वाला Pendrive है और इससे मैंने जो है कनेक्ट कर दिया। अब यहाँ पर जो है हार्ड ड्राइव को कनेक्ट करते हैं। हार्ड ड्राइव मैंने यहाँ पर जो है कनेक्ट कर दिया। अब यहाँ पर जो है कीबोर्ड माउस को कनेक्ट करते हैं। ये मैंने कनेक्ट कर दिया और ये सारे कुछ इसमें जो है कनेक्ट हो चुके हैं। अब मैं डायरेक्टली इसे जो है करूंगा फोन के साथ कनेक्ट और ये मैंने कनेक्ट कर दिया है। USB Hub में लाइट आ गया, आप देख पाएंगे। अब देखते हैं क्या USB Hub के जरिए ये सारे कुछ सपोर्ट होते हैं कि नहीं। तो अभी तक फिलहाल यहाँ पर जो है कुछ भी नहीं हुआ है। हार्ड ड्राइव में पकड़ूं तो हार्ड ड्राइव में कोई भी हलचल नहीं हो रहा है। मैं आपको दिखा दूं, हार्ड ड्राइव में कोई भी हलचल नहीं हो रहा है, ये देख पा रहे होंगे। हार्ड ड्राइव में जो है कोई भी लाइट वगैरह ब्लिंक नहीं कर रहा है। तो ये USB Hub के जरिए हार्ड ड्राइव को मे भी सपोर्ट ना करे, तो मैं हार्ड ड्राइव को बाहर निकाल देता हूँ। मैंने हार्ड ड्राइव को बाहर निकाल दिया। USB Hub के जरिए इसने हार्ड ड्राइव को तो सपोर्ट नहीं किया अनफॉर्चुनेटली। हार्ड ड्राइव को जैसे ही बाहर निकाला, मैं यहाँ पर देखिए ये जो है कनेक्ट हो गया। अब मैं अगर माउस को बात करूँ तो माउस यहाँ पर देख पाएंगे कनेक्ट हो रहा है। ये देखिए यहाँ पर सर्च रिजल्ट में अगर मैं यहाँ पर कुछ टाइप करता हूँ तो ये देखिए टाइप भी हो रहा है और कट भी हो रहा है। तो USB Hub में आप कीबोर्ड माउस और Pendrive को कनेक्ट कर सकते हैं। आप इसे कास्ट के जरिए टीवी के साथ कनेक्ट करके डायरेक्टली जो है मूवी वगैरह एंजॉय कर सकते हैं और कीबोर्ड माउस के जरिए पूरा फोन जो है आप डायरेक्टली टीवी में जो है लगा सकते हैं। बट एक और टेस्ट, यहाँ पर सिक्सटीन जीबी वाला Pendrive है, क्या इसको ये कनेक्ट करता है? तो मैं डायरेक्टली सिक्सटीन जीबी का Pendrive यहाँ पर जो है कनेक्ट कर देता हूँ USB Hub में और देखते हैं यहाँ पर क्या सिक्सटीन जीबी वाला Pendrive यहाँ पर कनेक्ट हो पाता है।
तो जी हाँ, यहाँ पर जो है कनेक्ट हो रहा था बट अचानक से चला गया, या क्या बात है, देखते हैं। ओटी, ओ वाह, यहाँ पर कनेक्ट हो गया। आप देख पाएंगे यहाँ पर जो दो OTG है, एक आप देख पाएंगे सिक्सटीन जीबी के साथ है और एक देख पाएंगे सिक्सटी फोर जीबी वाला। तो ये सिक्सटीन जीबी है। सेम वीडियो मैं प्ले करके आपको दिखा देता हूँ। ये सिक्सटीन जीबी Pendrive है, ये देखिए,
देखने को मिलेगा। बाकी टाइम आपका दिया गया है फ्रंट कैमरा।
तो देख पा रहे हैं, ये काफी अच्छी बात है। और ये सिक्सटी फोर जी वाला है, इसके अंदर जाते हैं, फोल्डर में जाते हैं और ये देखिए यहाँ पर सारे वीडियोस जो है अवेलेबल है। और ये देखिए,
अब मैं इस तरफ चल रहा हूँ।
देखिए वाह। तो यहाँ पर एक चीज है, आप जो एक साथ दो Pendrive को कनेक्ट कर सकते हैं USB hub के जरिए।
देख पाएंगे का है।
बस यहाँ पर आपका जो है हार्ड ड्राइव कनेक्ट नहीं होता है USB hub के जरिए, हार्ड ड्राइव जो है सिंगल ही कनेक्ट होगा क्योंकि हार्ड ड्राइव थोड़ा पावर ज्यादा कंज्यूम करता है। बाकी यहाँ पर आप चाहें तो एक साथ दो Pendrive, keyboard, mouse को USB hub के जरिए इस फोन के साथ कनेक्ट करके रख सकते हैं। तो ये था एक छोटा सा otg test Realme 12 Pro का। होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। बाकी इस फोन से रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन, कोई भी क्वेरी नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। और मैं इसी तरह के काफी सारे इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहता हूं, तो प्लीज चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा। बाकी मिलते हैं आपके साथ एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय। और यूं हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और मेरे Rj Technicals के साथ।